नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम इतिहास से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो हम यहाँ जिन प्रश्नों की बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है। ठीक है, हमें बताना है कि पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक जो संस्कृति है इसका काल कब माना जाता है, ये हमें बताना है। ऑप्शन ए 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व, ऑप्शन बी 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व, ऑप्शन सी 600 ईसा पूर्व से 600 ईस्वी और या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक जो जो काल है उस काल को माना जाता है ऋग्वैदिक काल या इसको बोलते हैं पूर्व वैदिक काल। ठीक है, अब बात यहाँ आती है वैदिक काल की। ठीक है, किस काल की बात आती है? वैदिक काल की। अगर हम बात करें तो इस वैदिक काल को दो पार्ट में बांटा गया है। ठीक है, इस वैदिक काल को कितने पार्ट में बांटा गया है? दो पार्ट में बांटा गया है। पहला जो पार्ट है उसको बोलते हैं हम ऋग्वैदिक काल या इसी को बोलते हैं पूर्व वैदिक काल। वो इसका टाइम पीरियड है 1500 से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक। ठीक है, तो दूसरा यहाँ पर आता है उत्तर वैदिक काल। ठीक है, और उत्तर वैदिक काल का जो समय माना गया है वह माना गया है 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक। ठीक है, तो यह दो आपको याद रखना है, एक है उत्तर वैदिक काल और एक है ऋग्वैदिक काल या जिसको हम पूर्व वैदिक काल भी बोलते हैं। आगे बढ़ेंगे कि आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। ठीक है, आर्य शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए वीर या योद्धा, ऑप्शन बी श्रेष्ठ या कुलीन, ऑप्शन सी यज्ञकर्ता या पुरोहित और ऑप्शन डी विद्वान। तो इसका जो सही आंसर है वह है श्रेष्ठ या कुलीन। ठीक है, तो जो आर्य शब्द होता है इसका शाब्दिक अर्थ होता है श्रेष्ठ या कुलीन। अगर हम बात करें इस आर्य शब्द की, ठीक है, तो आर्य शब्द जो बना है वह अर धातु से मिलकर बना है। किस धातु से मिलकर बना है? अर। ठीक है, और अर का अगर हम मतलब जानने की कोशिश करें तो अर का मतलब होता है कि जिसने संस्कार के द्वारा श्रेष्ठता स्थापित की हो, उसका मतलब होता है आर्य। ठीक है, क्योंकि ये अर से मिलकर बना है।
अगर हम बात करें कि जो मैक्स मूलर थे, तो मैक्स मूलर ने जो आर्य थे इनको माना है कि ये मध्य एशिया से आए हैं, ये भारत के नहीं हैं, ये मध्य एशिया से आए थे। और जो आर्यों ने जिस संस्कृति का निर्माण किया, जिस सभ्यता का निर्माण किया, वह कहलाई वैदिक सभ्यता, ठीक है। और जो आर्यों की सभ्यता थी वो ग्रामीण सभ्यता थी, ठीक है। यह भी आपको याद रखना है कि जो आर्यों की सभ्यता थी वो किस प्रकार की सभ्यता थी, ग्रामीण सभ्यता थी, और इसी को हमने नाम दिया वैदिक सभ्यता। अगर हम बात करें आर्यों की भाषा की, तो आर्यों की भाषा थी संस्कृत। कौन सी भाषा थी? संस्कृत थी। और आर्यों का जो समाज था वह था पितृ प्रधान समाज। तो इतना आपको आर्यों के बारे में भी याद रखना है। आगे बढ़ेंगे कि वेदों की संख्या कितनी है, ठीक है। ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार या ऑप्शन डी पांच। तो इसका जो सही आंसर है वह है चार, ठीक है। वेदों की संख्या है चार। कौन कौन से वेद हैं? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ये चार वेद हैं। तो यह आपको याद रखना है कि वेदों की संख्या है चार, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। आगे बढ़ेंगे कि कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं, ठीक है। हमें बताना है कि कौन से तीन वेद मिलकर त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं। ऑप्शन ए ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, ऑप्शन बी ऋग्वेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ऑप्शन सी ऋग्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, और ऑप्शन डी यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। इन तीनों वेदों को ही मिलाकर त्रयी कहा जाता है या इन्हीं को हम वेद त्रयी कहते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें ऋग्वेद की, तो ऋग्वेद जो है इसमें पद्य संग्रह है। यजुर्वेद की अगर बात करें तो इसमें गद्य संग्रह है, और अगर सामवेद की बात करें तो इसमें गान संग्रह है। आगे बढ़ेंगे कि भारत के राज्य चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? Option A Mundaka Upanishad, option B Katha Upanishad, option C Isha Upanishad और ऑप्शन डी बृहदारण्यक उपनिषद। तो इसका जो सही आंसर है वह है मुंडक उपनिषद, ठीक है। तो भारत के जो राज्य चिन्ह में प्रयुक्त हुआ है शब्द सत्यमेव जयते, और सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडक उपनिषद में। और एक प्रश्न और पूछा जाता है कि यज्ञ की तुलना टूटी नाव से जो की गई है वह भी मुंडक उपनिषद में की गई है। आगे बढ़ेंगे कि ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था, ठीक है। जो ऋग्वैदिक आर्य थे उनका मुख्य व्यवसाय क्या था? ऑप्शन ए कृषि, ऑप्शन बी पशुपालन, ऑप्शन सी शिक्षा और ऑप्शन डी व्यवसाय। तो इसका जो सही आंसर है वह है पशुपालन। ठीक है, तो जो ऋग्वैदिक आए थे उनका मुख्य व्यवसाय था पशुपालन। अब ऐसा क्यों माना गया? क्योंकि जो ऋग्वैदिक संस्कृति के आर्य थे तो इनका जीवन क्या था? अस्थायी था। एक, एक, एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे, इसलिए इनके जीवन में कृषि से ज्यादा पशुपालन का महत्व था, इसलिए इनका मुख्य व्यवसाय माना गया पशुपालन। आगे बढ़ेंगे कि भारतीय संगीत संगीत का आदि ग्रंथ किस वेद को कहा जाता है? ठीक है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ, option A Rigveda, option B Atharvaveda, option C Yajurveda और ऑप्शन डी सामवेद। तो इसका जो सही आंसर है वह है सामवेद। ठीक है, सामवेद को भारतीय संस्कृति का आदि ग्रंथ कहा जाता है, क्योंकि जो सामवेद है यह संगीत प्रधान वेद है। अगर हम बात करें चारों वेदों की, तो चारों वेदों में आकार के की हम बात करें तो आकार के दृष्टि से सबसे छोटा जो वेद है वह भी सामवेद ही है। आगे बढ़ेंगे कि सनातन धर्म के अनुसार प्रथम विधि निर्माता कौन है? Option A Manu, option B Chanakya, option C Chandragupta और ऑप्शन डी सेल्यूकस। तो इसका जो सही आंसर है वह है मनु। ठीक है, तो सनातन धर्म के अनुसार प्रथम विधि निर्माता है मनु। आगे बढ़ेंगे कि वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना करना था? ऑप्शन ए प्रकृति, ऑप्शन बी पशुपति, ऑप्शन सी देवी माता और ऑप्शन डी त्रिमूर्ति। इसका जो सही आंसर है वह है प्रकृति। ठीक है, तो वैदिक धर्म का जो मुख्य लक्षण था वह था प्रकृति की उपासना करना। अब ऐसा क्यों था? क्योंकि जो आर्य थे, आर्यों को प्रकृति की शक्तियों का ज्ञान था, इसलिए वह प्रकृति या प्राकृतिक क्रियाओं की उपासना किया करते थे। आगे बढ़ेंगे कि किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है। ठीक है, पुरंदर शब्द का प्रयोग किस देवता के लिए हुआ है ये हमें बताना है। Option A Indra, option B Agni, option C Varun और ऑप्शन डी सोम। तो इसका जो सही आंसर है वह है इंद्र। ठीक है, तो इंद्र देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है कि कहीं पे ही पूछ लिया जाए कि पुरंदर किसे कहा जाता था या ऋग्वेद में पुरंदर किस देवता के लिए यूज किया गया था, तो यह इंद्र भगवान या इंद्र देवता के लिए यूज किया गया था। ठीक है, और ऋग्वेद में इंद्र को क्या माना गया है? इस इनको वर्षा का देवता या युद्ध का देवता भी माना गया है। ठीक है, तो अगर पूछ लिया जाए कि वर्षा का देवता या युद्ध का देवता किसे कहा जाता है, तो वो भी इंद्र को कहा जाता है। और ऋग्वेद में जो पुरंदर शब्द यूज किया गया है वो भी इंद्र के लिए ही किया गया है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।